Hello Friends, With My Tour में आपका स्वागत है, मैं हूँ राकेश और आज की मेरी वीडियो है PQC Lain के बारे में, कि PQC Lain कैसे होता है, रोड कैसे बनती है, ये चीज में आपको आज की वीडियो में बताऊंगा और एक खुशी की बात है दोस्तो, कि मेरे 1000 प्लस सब्सक्राइबर हो चुके है और ये आप सभी के सपोर्ट की वज़े से हो पाया है दोस्तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहना, और आप सभी को दिल से धन्यवाद करता हूँ अब लेंग के बारे में बात करते हैं तो आज में इसके लेयर के बारे में शौट में पहले आपको बता देता हूँ तो चलिए देखते हैं वीडियो सबसे पहले लेवल रेकॉर्डिंग होता है और CNG होता है और इसके बाद Embankment Top और Subgrid Top का लेयर होता है जो मिट्टी के बने रहते हैं और इसके उपर GSB का लेयर आएगा जो Aggregate का लेयर रहेगा और GSB के उपर DLC का लेयर आएगा और DLC का जो Material है वो Cymet Mixed Concrete रहेगा और DLC के उपर PQC का लेयर रहेगा जिसके बारे मैं आज मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे पहले Tring Line के उपर 5-5 मिटर पे लेवल दिया जाता है देखे एक ही Line में Stud लगे हुए है और String Line के तार के उपर Machine का Sensor सेट किया जाता है यह है एनिमोमिटर इसे Wind Velocity चेक किया जाता है लेइंग के टाइम अंदरा से ज्यादा हवा की स्पीड नहीं होनी चाहिए पिक्क्यूसी करने से पहले DLC के सरफेस को क्लीन किया जाता है देखिए Brooming Machine से इसकी सफाई हो रही है और Bed के उपर जो भी कच्रा है इसे साप किया जाता है पूरी सफाई करने के बाद इसके उपर Watering की जाती है देखिए Watering हो रही है और देखिए पूरा Bed पानी से बीग चुका है और यहाँ पे लेबर पानी से मिट्टे की सफाई कर रहे है PQC के जोइंट के उपर Bitumen Paint किया जा रहा है अब देख रहे हैं DLC की सरफेस क्लीन हो चुकी है और इसके उपर Separation Membran लगाया जा रहा है जो 125 माइक्रोन का रहता है या एक प्लास्टिक है Separation Membran लग चुका है और Escavator अभी जा रहा है मसीन के पास और इसके पीछे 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 पहला लोड भी आ चुका है मसीन की बात करें तो इसे पेवर कहते हैं और इसकी प्राइड 16 करोड के सम्थिंग है और यहा का Location की बात करें तो यह गुजरात में वडोदरा के भाईली गाउ से तीन किलोमेटर की दूरी से इसका alignment जा रहा है पीक्यूसी की वेड़ की बात करें तो यह लेफ साड में 18.75 और राइट साड में भी 18.75 रहे हैं तो यहा है हुआरि लड़ पिक क्यू सी के कॉंक्रिट का स्लम चेक किया जा रहा है और ये 10 mm से 40 mm के बीच में इसका स्लम रहना चाहिए लेइंग के टाइम एम्बियंट टेंपरेचर 35 डिग्री से ज्यादा नहीं होना चाहिए और देखिए कॉंक्रिट का टेंपरेचर चेक किया जा रहा है और ये 30 डिग्री से ज्यादा टेंपरेचर नहीं होना चाहिए इसे डाउल बार कहते है और इसको मसीन के द्वारा कॉंक्रिट स्लैब के मिडल में डाल जाता है पिक्यूसी के सर्फेस को मसीन के फ्लॉटर से उसे ठिक किया जा रहा है यह मसीन की जितनी विड्थ है उसमें गूमता रहता है और इसकी सर्फेस को ठिक करता रहता है वीडियो भी पुरा नहीं हुआ है दोस्तों 21 लेंग के बारे में अभी आपको बहुत कुछ जानना है लेकिन वीडियो थोड़ी लंबी हो जा रही थी इसलिए मैंने इसको दो पार्ट में बनाया है तो आप दुसरा पार्ट देखना न बुले वीडियो को लाइक और सेर करना न बुले और जो दोस्तों लोग मेरी चैनल पे नए हैं वो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेश करना न बुले ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नौटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिले कि अॉछ सब्से गहां बुले नत 뒤 어।